ओम शांति। आज बाबा के 19 December 2020 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज के दिन की बहुत सुंदर विशेषता कि आज हम सब अव्यक्त मिलन करेंगे। संध्या काल में अव्यक्त मिलन से पहले पूरा दिन आज हम अपनी वाणी की शक्ति को कम से कम यूज़ करेंगे। आवश्यकता पड़ने पर ही इसका प्रयोग करें। साइलेंस में रहकर अच्छी स्मृतियों से अच्छे अच्छे अभ्यास करें। जैसे मैं भाग्यवान आत्मा हूँ जो भगवान मुझसे मिलने के लिए आ रहे हैं। बार बार अपने भाग्य के सितारे को चमकता हुआ देखेंगे और मूल वतन में बाबा को निमंत्रण देंगे कि बाबा हमसे मिलने के लिए आ जाओ। जितना स्नेह भरा निमंत्रण हम देंगे उतना अच्छा अनुभव हम संध्या काल में कर पाएंगे। बाबा मिलन से पहले पाँच से छः बहुत सुंदर प्रभु मिलन की तैयारी पर भ्राता सूर्य जी क्लास कराएंगे Mount Abu से लाइव। आप सभी ज़रूर वो क्लास अटेंड करें। क्लास के मुख्य पॉइंट्स नोट करेंगे, अच्छे अच्छे अभ्यास करेंगे और साढ़े छः से साढ़े सात अव्यक्त मिलन का आनंद लेंगे। आज के मधुर महावाक्यों में बाबा ने हमें वायदा याद दिलाया। कौन सा वायदा किया था याद है आप सबको? हम सब ने वायदा किया था, आप जब आएंगे तो हम वारी जाएंगे, कुर्बान जाएंगे। बाबा ने कहा कि बाबा बच्चों को वायदा याद दिलाने के लिए आए हैं। फिर बाबा ने कहा कि आप सब खुश नसीब आत्माएं हो जो आपको खुशियों का सागर बाबा मिल गया, खुशी की चाबी मिल गई। अब इस चाबी को यूज़ करो। चाबी को यूज़ करना अर्थात श्रेष्ठ स्मृतियों में रहना। जितना श्रेष्ठ स्मृतियों में रहेंगे, इस चाबी का प्रयोग करते रहेंगे, उतना खजानों से मालामाल बन जाएंगे। फिर बाबा ने कहा कि जो देवी देवताएं हैं वो कभी किसी को याद नहीं करते हैं, ना शिव बाबा को याद करते हैं, ना किसी चित्र को याद करते हैं, क्योंकि वो पूज्य हैं। आपको भी इस समय पूज्य आत्मा बनना है। एक दूसरे का रिस्पेक्ट तो करना है, लेकिन याद शिव बाबा को करना है। अब हम सुनते हैं आज के मधुर महावाक्य बाबा के शब्दों में। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम्हारा वायदा है जब आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे, जब आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे। अब बाबा आए हैं तुम्हें वायदा याद दिलाने के लिए। क्यों आए हैं बाबा? हमारा वायदा याद दिलाने के लिए। क्वेश्चन, किस मुख्य विशेषता के कारण पूज्य सिर्फ देवताओं को ही कह सकते हैं? ऐसी कौन सी विशेषता है जिसके कारण पूज्य सिर्फ देवताओं को ही कह सकते हैं? देवताओं की ही विशेषता है जो कभी किसी को याद नहीं करते, ना बाबा को याद करते हैं, ना किसी के चित्रों को याद करते हैं, इसलिए उन्हें पूज्य कहेंगे। वहाँ सुख ही सुख रहता है, इसलिए किसी को याद करने की दरकार नहीं। सतयुग में सुख ही सुख रहता, इसलिए वहाँ किसी को याद करने की दरकार नहीं। अब तुम एक बाप की याद से ऐसे पूज्य पावन बनते हो जो याद करने की दरकार ही नहीं रहती। इस समय ऐसे पावन बन जाते हो कि सतयुग त्रेता में याद करने की आवश्यकता नहीं रहती। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चे, अब रूहानी आत्मा तो नहीं कहेंगे, रूह अथवा आत्मा एक ही बात है। रूहानी बच्चों प्रति बाप समझाते हैं। आगे कभी भी आत्माओं को परम पिता परमात्मा ने ज्ञान नहीं दिया। बाप खुद कहते, मैं एक ही बार पुरुषोत्तम संगम युग पर आता हूँ। ध्यान से समझेंगे, पूरे पाँच हजार वर्ष में कल्प में एक बार बाबा संगम युग पर आते हैं। ऐसे और कोई कह ना सके। सारे कल्प में सिवाय संगम युग के बाप खुद कभी आते ही नहीं। बाप संगम पर आते हैं जबकि भक्ति पूरी होती है और बाप बच्चों को बैठ ज्ञान देते हैं। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। ये कई बच्चों को बहुत मुश्किल लगता है। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, कई बच्चों को ये बात मुश्किल लगती है। है बहुत सहज, परंतु बुद्धि में ठीक रीति बैठता नहीं, तो घड़ी घड़ी समझाते रहते, समझाते हुए भी नहीं समझते। स्कूल में टीचर बारह मास पढ़ाते हैं, फिर भी कोई ना पास हो जाते हैं। टीचर पूरा वर्ष पढ़ाते हैं, कोई कोई बच्चे फिर भी ना पास हो जाते हैं। ये बेहद का बाप भी रोज बच्चों को पढ़ाते हैं, फिर भी कोई को धारणा होती है और कोई भूल जाते हैं। मुख्य बात यही समझाई जाती, अपने को आत्मा समझो, बाप को याद करो।
मुख्य बात कौन सी है? अपने को आत्मा समझो, बाबा को याद करो, महसूस करो मैं देह से न्यारी आत्मा हूँ। फिर एक बाबा याद आएगा। बाप ही कहते माम एकम याद करो, और कोई मनुष्य मात्र कभी कह नहीं सकेंगे। बाबा कहते मैं एक ही बार आता हूँ, कल्प के बाद फिर संगम पर एक ही बार बच्चों को समझाता हूँ। तुम ही ज्ञान प्राप्त करते हो, दूसरा कोई लेते ही नहीं। प्रजापिता ब्रह्मा के तो मुख वंशावली ब्राह्मण इस ज्ञान को समझते हो। जानते हो कल्प पहले भी बाबा ने संगम पर ज्ञान सुनाया था। कल्प पहले भी, पाँच चार वर्ष पहले भी बाबा ने संगम पर ज्ञान सुनाया था। तुम ब्राह्मणों का ही पार्ट है, इन वर्गों में फिरना ज़रूर है, और धर्म वाले इन वर्गों में आते ही नहीं। भारतवासी ही इन वर्गों में आते हैं। जो भिन्न भिन्न वर्ण हैं भारतवासी ही आते हैं। जैसे परम धाम से जब हम आए तो पहले देवता वर्ण, फिर क्षत्रिय, फिर वैश्य, फिर शूद्र, फिर ब्राह्मण। तुम वो प्रजापिता ब्रह्मा के मुख वंशावली ब्राह्मण। ब्राह्मणों के बाद फिर हैं देवताएं और क्षत्रिय। क्षत्रिय कोई बनते नहीं, तुमको तो ब्राह्मण बनाते हैं, फिर तुम देवता बनते हो। वही फिर धीरे धीरे कला कम होती तो उन्हें क्षत्रिय कहते हैं। क्षत्रिय ऑटोमेटिकली बनना है। बाबा तो आकर ब्राह्मण ही बनाते हैं, फिर ब्राह्मण से देवता, फिर वही क्षत्रिय बनते हैं। तीनों धर्म एक ही बाप अब स्थापन करते हैं। ऐसे नहीं कि सतयुग त्रेता में फिर आते हैं। मनुष्य न समझने के कारण कह देते सतयुग त्रेता में भी आते हैं। बाबा कहते मैं युगे युगे नहीं आता, मैं कल्प में एक बार आता हूँ। ध्यान से समझेंगे, बाबा पाँच हजार वर्ष में एक ही बार कल्प के अंत में पुरुषोत्तम संगम युग पर आते हैं, हर युग में नहीं। मैं तो परम धाम से आता हूँ। अच्छा, ब्रह्मा कहाँ से आता है? ब्रह्मा तो चौरासी जन्म लेते हैं, मैं नहीं लेता हूँ। ब्रह्मा सरस्वती जो ही विष्णु के दो रूप लक्ष्मी नारायण बनते हैं, वही चौरासी जन्म लेते हैं। फिर उनके बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश कर इनको ब्रह्मा बनाता हूँ। इनका नाम ब्रह्मा मैं रखता हूँ, ये कोई इनका अपना नाम नहीं है। बच्चे का जन्म होता तो छठी करते हैं, जन्मदिन मनाते हैं। इनकी जन्म पत्री का नाम तो लेखराज था, वो तो छोटेपन का था। अभी नाम बदला जबकि इनमें बाबा ने प्रवेश किया संगम पर। प्रजापिता ब्रह्मा नाम शिव बाबा ने रखा। इनका पहले नाम दादा लेखराज था।
बाबा ने कहा, जबकि इनमें बाबा ने प्रवेश किया संगम पर, सो भी नाम बदलते तब हैं जबकि वानप्रस्थ अवस्था में हैं। वह सन्यासी तो घर बार छोड़ चले जाते, तब नाम बदलता। ये तो घर में ही रहते, इनका नाम ब्रह्मा रखा क्योंकि ब्राह्मण चाहिए। तुमको अपना बनाकर पवित्र ब्राह्मण बनाते, पवित्र बनाया जाता। ऐसे नहीं कि तुम जन्म से पवित्र हो, तुम्हें पवित्र बनने की शिक्षा मिलती। कैसे पवित्र बने वह मुख्य बात, कैसे हम पावन बने ये मुख्य बात है। जानते हो भक्ति मार्ग में पूज्य एक भी हो नहीं सकता। मनुष्य गुरु आदि को माथा टेकते हैं क्योंकि घर बार छोड़ पवित्र बनते हैं, बाकी उनको पूज्य नहीं कहेंगे। पूज्य वो जो किसी को भी याद ना करे। पूज्य कौन? जो किसी को भी याद ना करे। सन्यासी लोग ब्रह्म तत्व को याद करते हैं ना, प्रार्थना करते हैं। सत्युग में कोई को भी याद नहीं करते। अब बाबा कहते मैं तुम्हें याद, अब तुम्हें याद करना है एक को, वो तो है भक्ति। तुम्हारी आत्मा भी गुप्त है, आत्मा को यथार्थ रीति कोई जानते नहीं। सत्युग त्रेता में भी शरीरधारी अपने नाम से पार्ट बजाते हैं। नाम बिगर तो पार्टधारी हो ना सके। कहाँ भी हो शरीर पर नाम पड़ता है, नाम बिगर पार्ट कैसे बजा सकते हैं? हर एक को शरीर का नाम तो चाहिए, अगर नाम नहीं तो पार्ट कैसे बजाएंगे? तो बाबा ने समझाया, भक्ति में गाते हैं, आप आएंगे तो हम आपको ही अपना बनाएंगे, दूसरा ना कोई, हम आपका ही बनेंगे। ये आत्मा कहती है। भक्ति मार्ग में जो भी देहधारी हैं, जिनके नाम रखे जाते, उनको हम नहीं पूजेंगे। जब आप आएंगे तो आप पर कुर्बान जाएंगे। कब आएंगे ये भी नहीं जानते। अनेक देहधारियों के नाम, देहधारियों की पूजा करते रहते। जब आधा कल्प भक्ति पूरी होती है तब बाबा आते हैं। कहते तुम जन्म जन्मांतर कहते आए, हम तुम्हारे बगैर किसी को याद नहीं करेंगे, अपनी देह को भी याद नहीं करेंगे, परंतु मुझे जानते ही नहीं तो याद कैसे करेंगे? बाबा कहते मैं तुम्हें वायदा याद दिलाने आया हूँ। आपने ही कहा था कि आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे, कुर्बान जाएंगे, अपनी देह को भी याद नहीं करेंगे। अब बाबा बच्चों को समझाते, मीठे मीठे बच्चे, अपने को आत्मा समझो, बाप को याद करो। बाप ही पतित पावन है, उन्हें याद करने से तुम पावन सतो प्रधान बन जाएंगे। सतयुग त्रेता में भक्ति होती नहीं, तुम कोई को भी याद नहीं करते, ना बाप को ना चित्रों को। वहाँ तो सुख ही सुख रहता है। बाबा ने समझाया, जितना तुम नज़दीक आते जाएंगे कर्मातीत अवस्था होती जाएगी। कर्मातीत अवस्था हमारी फाइनल स्टेज है। कर्म किया, कर्म के आकर्षण से परे हो गए।
सतयुग में नई दुनिया, नए मकान में खुशी बहुत रहती है। फिर 25% पुराना होता तो जैसे स्वर्ग ही भूल जाता। तो बाबा कहते तुम गाते थे ना, आपके ही बनेंगे, आपसे ही सुनेंगे, तो जरूर आप परमात्मा को ही कहते हो ना। आत्मा कहती है परमात्मा बाप के लिए। आत्मा सूक्ष्म बिंदी है, उनको देखने के लिए दिव्य दृष्टि चाहिए। आत्मा का ध्यान कर नहीं सकेंगे। हम आत्मा इतनी छोटी बिंदी हैं, ऐसा समझकर याद करना मेहनत है। अति सूक्ष्म है आत्मा, जिसे स्थूल नेत्रों से देख नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं। बाबा कहते हैं ऐसे समझ के याद करना मेहनत है। आत्मा के साक्षात्कार की कोशिश नहीं करते, परमात्मा के लिए कोशिश करते, जिसके लिए सुना है कि वो हजार सूर्यों से तेजों में है। किसको साक्षात्कार होता? कहते बहुत तेजों में था, क्योंकि वही सुना हुआ है। जिसको नोंदा भक्ति कहेंगे, देखेंगे भी वही, नहीं तो विश्वास ही ना बैठे। बाबा कहते आत्मा कोई नहीं देख सकते तो परमात्मा को कैसे देखेंगे? आत्मा को देख कैसे सकते? और तो सबके शरीर का चित्र है, आत्मा है बिंदी बहुत छोटी, उसको कैसे देखें? कोशिश बहुत करते हैं परंतु इन आँखों से देख नहीं सकते। आत्मा को इन चर्म चक्षुओं से, स्थूल नेत्रों से नहीं देखा जा सकता। आत्मा को ज्ञान की अव्यक्त आंखें मिलती हैं, ज्ञान की अव्यक्त आंखें, तीसरा नेत्र मिलता है। जानते हो हम आत्मा कितनी छोटी हैं? मुझ आत्मा में 84 जन्मों का पार्ट है जो मुझे रिपीट करना है। बाबा की श्रीमत मिलती है श्रेष्ठ बनाने के लिए, तो उस पर चलना है। तुम्हें दैवी गुण धारण करने हैं। तुम्हारा खान पान भी रॉयल होना चाहिए, चलन भी बड़ी रॉयल होनी चाहिए। खान पान भी बहुत रॉयल, चलन भी रॉयल। तुम देवता बनते हो, देवताएं खुद पूज्य हैं, वो कभी किसी की पूजा नहीं करते। ये तो डबल सिरताज है ना, ये कभी किसी पूजते नहीं तो पूज्य ठहरे। सतयुग में किसको पूजने की दरकार ही नहीं। बाकी हाँ, एक दो का रिगार्ड ज़रूर करेंगे, पूजा नहीं करेंगे, एक दूसरे का रिस्पेक्ट ज़रूर करेंगे। ऐसे नमन करना, इसे रिगार्ड कहा जाता। ऐसे नहीं दिल से उनको याद करना है, रिगार्ड तो देना ही है। जैसे प्रेसिडेंट है, सब रिगार्ड रखते हैं, जानते ये बड़े मर्तबे वाले हैं, नमन थोड़ा ही करना है। तो बाबा समझाते ये ज्ञान मार्ग अलग चीज़ है, इसमें सिर्फ अपने को आत्मा समझना है जो तुम भूल गए। मुख्य बात कौन सी भूल गए? कि हम एक आत्मा है। शरीर के नाम को याद कर लिया, काम तो जरूर नाम से ही करना है, बिगर नाम किसको बुलाएंगे कैसे? भले तुम शरीरधारी बन पार्ट बजाते हो, परंतु बुद्धि से शिव बाबा को ही याद करना है। बाबा कहते भक्ति मार्ग में तुम बुलाते आए हो, हे पतित पावन आओ, आकर हमें पावन बनाओ।
कोई भी देवी देवता जिसको शरीर है उन्हें पतित पावन नहीं कहेंगे। छह आठ भुजाओं वाली देवियां बनाते हैं, सब अपनी बुद्धि से। ये कौन है कोई नहीं जानते। देवियों को छह आठ भुजाएं दिखाते, वास्तव में अष्ट शक्तियों का प्रतीक है, कोई भी नहीं जानते। ये पतित पावन बाप की औलाद मददगार है, किसी को पता नहीं है। तुम्हारा नाम तो ये साधारण ही, तुम्हारा रूप तो साधारण ही है, शरीर तो विनाश हो जाएगा। ऐसे नहीं कि तुम्हारे चित्र आदि रहेंगे, सब खत्म हो जाएंगे। वास्तव में देवियां तुम हो, नाम भी लिया जाता सीता देवी, फलानी देवी, राम देवता नहीं कहेंगे, फलानी देवी श्रीमती कह देते, वह भी रॉन्ग हो जाता। अब पावन बनने के लिए पुरुषार्थ करना है। तुम कहते हो पतित से पावन बनाने आओ, ऐसे नहीं कहते कि लक्ष्मी नारायण बनाओ। सब बुलाते हैं, हे पतित पावन आओ, आके हमें पावन बनाओ। ऐसा नहीं कहते कि श्री लक्ष्मी नारायण बनाने के लिए आओ। पतित से पावन बाप बनाते हैं, नर से नारायण भी वो बनाते हैं। वो लोग पतित पावन निराकार को कहते हैं। सत्यनारायण की कथा सुनाने वाले फिर और दिखाए हैं। ऐसे तो कहते नहीं कि बाबा सत्यनारायण की कथा सुना के अमर बनाओ, नर से नारायण बनाओ। सिर्फ कहते हैं आके पावन बनाओ। बाबा ही सत्यनारायण की कथा सुनाकर पावन बनाते हैं। बाबा की मुरली ही सच्ची गीता है, सत्यनारायण की कथा है, जिसे सुनकर के आत्मा फिर से देवत्व को प्राप्त करती है। तुम फिर औरों को सत्य कथा सुनाते हो और कोई जान ना सके। तुम ही जानते हो, भले तुम्हारे घर में मित्र संबंधी भाई आदि हैं, वो भी नहीं समझते। बाबा कहते कि तुम बच्चे ही औरों को समझाते हो, ऐसे किसी को मालूम नहीं कि कैसे नर नारायण बन सकता है, नारी लक्ष्मी बन सकती है, कथा कौन सी सुननी है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, आज की मुख्य बात कौन सी है? कुछ सेकंड साइलेंस में बैठे चिंतन करें, आज बाबा ने क्या समझाया। सुनेंगे। स्वयं को श्रेष्ठ बनाने के लिए बाबा की जो श्रीमत मिलती है उस पे चलना है। स्वयं को श्रेष्ठ बनाने के लिए बाबा की जो श्रीमत मिलती है उस पे चलना है। दैवी गुण धारण करने हैं, खान पान चलन सब रॉयल रखना है, एक दो को याद नहीं करना, लेकिन रिगार्ड ज़रूर देना है। पावन बनने का पुरुषार्थ करना और कराना है।
वरदान है सर्व खजानों को समय पर यूज कर निरंतर खुशी का अनुभव करने वाले खुश नसीब आत्मा भव। सर्व खजानों को समय पर यूज कर निरंतर खुशी का अनुभव करने वाले खुश नसीब आत्मा भव। बाप दादा द्वारा ब्राह्मण जन्म होते ही सारे दिन के लिए अनेक श्रेष्ठ खुशी के खजाने प्राप्त होते हैं। इसलिए आपके नाम से ही अब तक अनेक भक्त अल्पकाल की खुशी में आ जाते हैं। आपके जड़ चित्रों को देखकर खुशी में नाचने लगते हैं। ऐसे आप खुश नसीब हो, बहुत खजाने मिले हैं, सिर्फ समय पे यूज़ करो। जो खजाने मिले हैं उन्हें यूज़ करो। चाबी को सामने रखो अर्थात स्मृति में रखो और स्मृति को स्वरूप में लाओ। चाबी को सामने रखो, स्मृति में लाओ और स्वरूप बन जाओ। सरल शब्दों में बाबा ने जो खजाने दिए हैं उनका प्रयोग करना है। जो वक्त पर प्रयोग करते हैं उसे ही खुश नसीब आत्मा कहते हैं। और उसके लिए अपनी चाबी को संभाल के रखो, अर्थात श्रेष्ठ स्मृतियाँ अपने मन में लाते रहो और उसका स्वरूप बन जाओ। स्लोगन है, बाप की श्रेष्ठ आशाओं का दीपक जगाने वाले ही कुल दीपक हैं। बाप की श्रेष्ठ आशाओं का दीपक जगाने वाले ही कुल दीपक हैं। आज अभ्यास करेंगे, मैं खुश नसीब आत्मा हूँ, मैं भाग्यवान आत्मा हूँ जो बाबा स्वयं मुझसे मिलने आ रहे हैं। ये अव्यक्त मिलन है, रूहानी मिलन है, एक ऐसा मिलन जिससे आत्मा खजानों से भरपूर हो जाती है, शक्तियों से भरपूर हो जाती है।
ओम शांति। और आज एक जरूरी सूचना भी है। आज 19 दिसंबर बाबा मिलन की डेट है। सभी भाई बहनें साढ़े छः बजे मधुबन से बाबा मिलन का लाइव कार्यक्रम जरूर देखें और ज्ञान योग चैनल पर यह लाइव कार्यक्रम साढ़े पाँच बजे शुरू हो जाएगा। पहले गीतों व कमेंट्री के द्वारा योग चलेगा, फिर बाबा मिलन करेंगे। और अब यह वीडियो भी जरूर सुने।